Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मैं अपना wall putty का Dough कैसे बनाता हूं। आपने अक्सर देखा होगा कि मैं ज़्यादातर wall putty का ही यूज करता हूं अपने किसी भी क्राफ्ट को बनाने के लिए। wall putty से क्राफ्ट बनाने का फ़ायदा ये होता है कि ड्राई होने के बाद इसमें क्रैक नहीं आता है। मेरे वीडियोज़ को देखकर बहुत से मेरे भाई बहन हैं जो सोचते हैं कि मैं भी ऐसा क्राफ्ट बनाऊं, पर उनके साथ प्रॉब्लम ये होता है कि उनसे ऐसा Dough नहीं बन पाता है। जैसे मैं wall putty से Dough बनाता हूँ, उनके या तो उनका Dough गीला हो जाता है या पूरे हाथ में लग जाता है। तो और वो लोग कमेंट में भी पूछते हैं कि आप अपना Dough कैसे बनाते हो wall putty से। तो आज हम उसी का प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लाए हैं। इस वीडियो में मैं बताऊँगा कि मैं अपना Dough कैसे बनाता हूँ wall putty से। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फ्रेंड्स, ब्रांड नेम ध्यान से देखिए, ये आपको किसी भी हार्डवेयर की दुकान पे 40 रुपये पर केजी मिल जाएगा। मैं इसी से अपना Dough बनाता हूँ। सबसे पहले हम इस टाइप का एक बर्तन लेंगे जो अंदर से चिकना हो, अंदर से डिजाइन वाला बर्तन हम नहीं लेंगे। देखिए इस टाइप का बर्तन नहीं यूज करना है, चिकना बर्तन लेना है और बड़ा लेना है। छोटे बर्तन में दिक्कत होगा बनाने में Dough. इसमें हमने देखिए wall putty डाला है। आपको जितना Dough बनाना हो उसी के अनुसार wall putty ले लें। देखिए हमने ले लिया है। अब इसमें हम वाटर ऐड करेंगे। पानी डालने के लिए मैंने देखिए बोतल के ढक्कन में ये होल कर लिया है पिन से, देखिए पतला पतला, ताकि ज़्यादा पानी ना गिरे wall putty में। मुझे रोज़ बनाना रहता है Dough wall putty का, तो मैंने इस टाइप से देखिए बना लिया है और इसी का मैंने यूज करता हूँ जब भी wall putty का Dough बनाता हूँ। तो इससे हम अंदाज से पानी डाल सकते हैं, ज़्यादा पानी नहीं जा पाएगा wall putty में। अब हम इसमें पानी डालेंगे। देखिए सिर्फ प्लेन पानी डालना है। पानी डालने के बाद हम इसको मिलाएंगे। मिलाने के लिए हमने देखिए इस टाइप का एक चाकू रखा है, इसमें धार नहीं है, आप इसके जगह चम्मच का भी यूज कर सकते हैं। इसे हम अभी अच्छे से मिलाएंगे और लगे कि पानी कम है तो ऊपर से हम हल्का हल्का पानी देते रहेंगे थोड़ा थोड़ा। फिर हम चाकू से मिलाएंगे, चाकू की हेल्प से ही मिलाएंगे, हाथ से बिल्कुल भी टच नहीं करना है क्योंकि इसमें अभी गुठलियाँ बनेंगे। अगर आपको लगे कि गुठलियाँ नहीं बन पा रहे हैं तो इसमें थोड़ा सा और पानी ऐड कर ले और फिर इसको मिलाएं ताकि जितने भी पाउडर है सब गुठलियाँ बन जाए। देखिए कुछ इस टाइप से गुठलियाँ बन जाए, पाउडर बिल्कुल भी ना बचे। फ्रेंड्स, पाउडर में लगभग अच्छे से मॉइस्चर आ गया है। देखिए सबका गुठलियाँ बन चुका है। तो चाकू में लगे जितने भी wall putty है उनको साफ कर ले, निकाल लें। देखिए हमने कैसे निकाला है। इसके बाद हम केवल एक हाथ का यूज करेंगे, इसी से हम इसको समेटेंगे। देखिए केवल एक ही हाथ का यूज करना है। इस टाइप से मुट्ठी में बार बार कसकर सबको इकट्ठा करने की कोशिश करेंगे तो इस टाइप से सारा Dough आपके मुट्ठी में आ जाएगा। फ्रेंड्स, अब ये हमारा Dough बना नहीं है। अब हम दोनों हाथ का यूज करेंगे। देखिए हम दोनों हाथ के बीच में इसको रखेंगे और इसे इस टाइप से रोल बनाएंगे और इसको फोल्ड करेंगे। इसी टाइप से हम बार बार करेंगे। 4-5 बार करने के बाद ये सॉफ्ट होने लगेगा। फ्रेंड्स, कुछ देर तक हम दोनों हाथों के बीच इसको रख के मैश करेंगे अच्छे से।
जब आपको लगे कि ये सॉफ्ट हो चुका है तब हमारा Dough कंप्लीट है। देखिए ये बन चुका है। अब हम अपने हाथों को साफ कर लेंगे। बिना धार वाले चाकू का यूज करें आप। देखिए कुछ इस टाइप से सारा wall putty को हम निकाल लेंगे, इसका भी हम यूज कर सकते हैं। इसके बाद हम अपने हाथ को अच्छे से धो लेंगे और Dough को भीगे सूती कपड़े में लपेट कर रख देंगे। देखिए कुछ इस टाइप से हम लपेट लेंगे और इसको रख देंगे। इसको हम कपड़े में लपेट देंगे और इसके बाद इसको एक डब्बे में रख देंगे। देखिए हमने इस टाइप का एक डब्बा रखा है, विम बार का है, इसी में रखकर इसको पैक कर देंगे। अगर आप इसी तरह खुले में रखिएगा तो ये हार्ड हो जाएगा। देखिए ये हार्ड हो चुका है, पत्थर जैसा एकदम हो गया, स्टोन जैसा। जितना ज़रूरत हो उतना ही Dough निकालें, बाकी को फिर हम उसी तरह पैक करके रख देंगे। फ्रेंड्स देखिए हमने कितना सॉफ्ट Dough बनाया है। देखिए आप अंदाज से पानी डालें, नहीं तो आपका Dough गीला हो जाएगा। फ्रेंड्स मैंने wall putty की हेल्प से बहुत सारी शो पीस और मूर्तियाँ बनाई हैं। अगर आपको देखना है कि मैंने ये कैसे बनाए हैं, सीखना है आपको, तो आप मेरे channel Anand art and craft studio पे जाकर देख सकते हैं। आशा करते हैं आप इस वीडियो को देखने के बाद आप अच्छे से Dough बना पाओगे। फ्रेंड्स मैंने ये सरस्वती माँ का मूर्ति भी wall putty से ही बनाया है। देखिए इसका भी वीडियो आपको मिल जाएगा मेरे चैनल पे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और इस टाइप के और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।